Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपना चैप्टर नंबर थ्री इंडियन इकोनॉमी से, जिसका नाम है एलपीजी, liberalisation, privatisation, globalisation, उसमें जो आज करने वाले हैं गाइस वो है privatisation होता क्या है। तो सबसे पहले privatisation, इसके मत-, मतलब नाम से पता चलता है privatisation क्या है। जैसे किसी का नाम अगर चुड़ैल होता है तो पता चल जाता है ना वो चुड़ैल है, तो उसी तरीके से भूत का मतलब भूत होता है, इसी तरीके से privatisation का मतलब privatisation, मतलब चीज़ों को प्राइवेट कर देना यार, प्राइवेट हैंड्स में दे देना। अब गवर्नमेंट ने privatisation में क्या काम किए थे गाइस, तो गवर्नमेंट ने privatisation का वर्ड यूज़ किया था जब उसने अपने पब्लिक सेक्टर को बेच दिया था किसे, प्राइवेट सेक्टर को। यानी कि जो चीज़ें गवर्नमेंट के हाथों में थी गाइस उन्होंने बेच दी किसे, प्राइवेट सेक्टर को, यानी कि कोई भी एंटरप्रेन्योर को कि आप लो और इसे चलाओ। सो, उसे privatisation कहते हैं। So privatization means transfer of ownership. Ownership यानी कि मालिकाना हक आप दे रहे हो, transfer of ownership, management and control of public sector enterprise to the entrepreneur in the private sector. So government ने मेनली अपने कामों को गाइस सेल कर दिया था प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स को कि आप लोग इसको कंट्रोल करो, आप इसकी ऑनरशिप ले लो, आप इसे चलाओ। ऐसा क्यों किया था? क्योंकि वो भाई ढंग से पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज जो थे च-, सही से गवर्नमेंट के नहीं चल पा रहे थे, लॉस सफर्ड हो रहे थे और ना ही ढंग से काम कर रहे थे, तो उन्होंने बेच दिया। सिंपल सी बात है। लेकिन आज की डेट में तो हमारे देश में बहुत सारी चीज़ें बिक रही है भाई, रेलवे बिक रहा है, हर एक चीज़ बिक रही है, हर एक चीज़ प्राइवेट हो रही है, बिजली से लेके हर एक चीज़ क्या हो गई है गाइस आज के टाइम में प्राइवेट हो गई है। यानी कि गवर्नमेंट हैंड से वो कहाँ चली गई है, लोगों के हाथों में, यानी कि प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स के हाथों में, ठीक है। सो उसी को privatisation कहते हैं। सो 1991 में जब न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आई थी तो हमें पता था बहुत लोग हमारे देश में काम करने आएंगे, बाहर से आएंगे, बाहर के एंटरप्रेन्योर्स आएंगे, इंडिया के उठेंगे, क्योंकि अब गवर्नमेंट को लिबरल होना था, सारी चीज़ों से रिस्ट्रिक्शन हटानी थी। अब हटानी थी तो एक तरीका ये भी था प्राइवेट कर देना, अपने सेक्टर को जहाँ पे वो नहीं चला पा रहे उन्होंने उनको प्राइवेट कर दिया। प्राइवेट दो तरीके से किया जा सकता है। पहला होता है कि आप ऑनरशिप ही ट्रांसफर कर दो, यानी कि ट्रांसफर ऑफ ऑनरशिप आपने बेच दी। दूसरा होता है गाइस डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट मतलब अगर आपका शेयर 100% था तो आपने उसका कुछ पार्ट प्राइवेट सेक्टर को बेच दिया और कुछ होल्डिंग रखी। लाइक अगर आपने 50% बेच दिया और 50% अपने पास रखा, दैट इज कॉल्ड डिसइन्वेस्टमेंट। यानी कि आपने अभी अप-, अपनी इन्वेस्टमेंट को बेचा नहीं है, बट थोड़ा मतलब पूरी तरीके से ऑनरशिप में नहीं बेचा, थोड़ा सा बेचा और थोड़ा सा हक, अपने हक में रखा, दैट इज कॉल्ड डिसइन्वेस्टमेंट।
तो दोनों ही तरीके से चीज़ें प्राइवेट हो रही हैं, यानी कि प्राइवेट हैंड्स में आ रही है, प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स के पास जा रही है। लेकिन गवर्नमेंट ने कुछ एंटरप्राइजेस जो उसके थे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को बचाने के लिए काफ़ी एफर्ट्स भी करे। तो मैं ये नहीं कह सकती कि उन्होंने कुछ नहीं किया, बहुत कुछ किया। उस समय शायद हम पैदा भी नहीं हुए थे, नहीं, है ना। तो उस समय पर इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें करी थी गाइज, जैसे इन्होंने काफ़ी सारी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को नवरत्ना की उपाधि दी, नवरत्ना और महारत्ना और मिनी रत्ना। अब ये थे क्या गाइस, इन पर स्पेशल अटेंशन दी गई, इनको स्पेशल पावर दी गई बिजनेस को चलाने की, और इनमें आ, मतलब इनका जो मैनेजमेंट था प्रॉपर तरीके से गवर्नमेंट ने मैनेज करके होल्डिंग करके चले। तो नवरत्ना 16 ऐसी गाइस कंपनीज थी जिसमें गवर्नमेंट ने उनको नवरत्ना की उपाधि दी और उस पर स्पेशल अटेंशन दिया गया और वो उनके हैंड्स में पूरी तरीके से सौंपा गया कि आप इसे अच्छी तरीके से चलाओ। बाकी सारी जो चीज़ें थी उनको सेल ऑफ किया। इसी तरीके से नवरत्ना के बाद सबसे बड़ी तो वैसे महारत्ना कहलाती है जिसमें एट इंडस्ट्रीज आती हैं गाइस। सो महारत्ना में एट इंडस्ट्रीज थी, उनको भी उसी तरीके से स्पेशल पावर वगैरह डिसीजन मेकिंग पावर दी गई ताकि वो अपने इंटरप्राइजेस को बहुत अच्छी तरीके से चला सकें। मिनी रत्नास जो कि टोटल 74 हैं, ठीक है। तो इसमें भी अगेन वही सेम चीज़ें हैं कि उनको पावर देना, उनको चलाने की शक्ति देना, उनको प्रॉपर सपोर्ट देना ताकि वो अच्छे तरीके से रन कर सकें और कम चीज़ों पर अपना मतलब होता है ना कि बहुत सारी चीज़ें हम संभाल के नहीं चल सकते, तो हम कुछ चीज़ें जिन पर ध्यान दे सके उन्हें संभाल के चलते हैं। तो गवर्नमेंट ने यही चीज़ यहाँ अपनाई थी, नवरत्ना की उपाधि देकर महारत्ना और मिनी रत्ना। इनके नंबर्स गाइस ज़रूर याद होने चाहिए क्योंकि एमसीक्यूज़ में ये कई बार पूछे जाते हैं। तो ये उपाधि गवर्नमेंट ने दी थी ताकि हमारे पब्लिक सेक्टर जो है वो एफिशिएंटली काम कर सके। बाकी चीज़ें तो हम बेच रहे थे, तो जो चीज़ें नहीं बेच रहे उसमें अच्छे तरीके से तो काम करें ना, तो वो चीज़ें गवर्नमेंट ने करी थी। और ये एक छोटा सा टॉपिक है गाइस privatisation का, आई होप आपको समझ आया होगा। और समझ आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना गाइस, ऐसे नहीं जाना। और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो, मेरी आईडी है tabita massey. Thank you.